अब आप सबीको स्वाबत करता हूं जैसे कि हम पांचवा चप्टर को पढ़ रहे थे आइधेंग पांचवा ही पढ़ रहे थे लास्ट वीटे पे देखना पढ़े वाशाइद मुझे भी आरे नहीं नहीं पांचवा ही पढ़ रहे थे इस तो पांचव चप्टर का नाम क्या था संकारि भीष्व में दक्षण एश्या और लास्ट वीडियो शर्ष्ण के अंदर हमने पांचिस्टान के बारे में सब कुछ देखा ऐ पांचिस्तान के वारे हैं सब कुछ देखा है अगर आपने बहुंचन नहीं किया है तो आप ज पाकिस्तान का तो नाम सुनकरी बहुत खलबली में जाते होगी तो पढ़ो जाके एक बार देखो उसमें क्या था क्या नहीं था अब हम आगे स्टार्ट करते हैं कि पाकिस्तान के बाद अगला ऐसा कौन सा हमारा पडोसी देश है दक्षिनेश्या का जो और पी इंट्रस्टिंग अब कहतो सकते हैं कि वो पाकिस्तान का ही एक बेटा सो रूप है अर्था उसी का फुत्र हो पर हम ऐसे टहेंगे नहीं देख इस बैढền बांगला देश हैं और देखता है कि एक प्रशाशन कैसे है सादे estàओ इसकी उतपत्ति कैसे हुए हां खुटपत्ति मैं आखभ्म अमतारा इस बना कि यह राष्ट बना है कैसे बना है यह राश्ट बने की कुछ अपनी ही कहानी है कैसे सुनुवात कुछ इस तरीके से हुई कि जब हमारा ब्रिटिश भारत था अर्था जब हम ऑपनी देश थे अर्था हम जब गुलाम थे तब ब्रिटिश भारत मूर लूप से तीन अर्थों में बढ़ गया यह वह बढ़ा भारत थिके एक बढ़ा पस्चिवी पाकिस्तान ओधिक है और एक बढ़ा पूर्वी पाकिस्तान क्या रहो सर्थ यह नियस अब आया पूर्वी पाकिस्तान यह चाहीं हमने तो पाकिस्तान सुना और वो तो सिर्फ पाकिस्तान सुना ये कब से concept डब डब दो तो ड़ने की कोई जबत नहीं है clear हो जाएगा कि यह पूर्वी पाकिस्तान क्या है यह पस्ची में पाकिस्तान क्या है तो भारत के अंदर दो ऐसे चैट्र पहचाने गए जहां पहचाना गया पहस्ची में तो एक चैट्र पहचाना गया पूर्व अब यह डिसाइड करना मुस्किद था आज का पाकिस्तान पस्चिमें ही है और पूर्व का पाकिस्तान कहते हैं हम बंगला देश को इसकी स्टोरी है हमें पढ़ने की क्यों तो पूर्व में जो मुस्लिम लोग थे अब ऐसा कोई तरीका नहीं था कि हम पूर्वी और पश्चिमी दोनों ही मुस्लिम समाज को एक जगें लाव के तो उस समें डिसाइड ये किया गया कि दिशा के अधार पे दो पाकिस्तानों का लढ़न कर दिया दो इस तरीके से एक पश्चिमी पाकिस्तान के लाया और एक पूर्वी पाकिस्तान के लाया जब पाकिस्तान के दो हिस्से हो गए तो इस्तिती कुछ इस तरह बनी कि सारे जो प्रशाशनिक तंत्र है मतलब राजनितिक सासन को चलाने के लिए जितनी भी चीज़े अब राजनित वेस्ट ने स्थापिट पूर्व में कुछ नीगा क्लियर अर्थार पाकिस्तान का सारा शौशन होचा था और जहां से दिखो कहां से चलता था पूर्व में क्या रिख दाते हैं पूर्मु वाले जो लोग थे पूर्मु वाले जो लोग थे इधर समझारों आपको नहीं नहीं इधार इधारी करता हूं पूर्मु वाले जो लोग थे वे लोग मूलता बांगला बोलते थे कि बहुते हैं और पश्चिम होऀए यह चैत्र बठाश आसम और पश्चिमबंग्गाल और पूरी पर कोई बाया टाष तो वहां पे जो भारती संस्क्रिती के लोगों थे निसी संस्क्रोप का पाकिस्तान के पार्ण करते हैं पर जब बन तो अलग होगे बांगला बोलने लगे भारते संस्कृति का पालन करने लगे तो पश्चिमी पाकिस्तान के सासकों ने वहां के हुकमरानों ने महा के सदस्यों ने ये बात कही कि पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को उर्दू बोलनी पड़ेगी मुस्लिम संस्कृती का पालन करना पड़ेगा उन्हें भारते संस्कृती को छोड़ना ही पड़ेगा कितनी बेकार बात कि कोई व्यक्ति अपनी संस्कृती खुद भी पालन के लोगों को जबरदस्ती उनकी संस्किति को बदने का प्रयास कि लोगों ने इस वाद कर जया दिया हैं यह संसकिति को प्रयोग ना करने दे रहे थे तो एक तरफ वो दबाऊ अग्राई यह था कि मैं पूर्व के पास कोई भी प्रशाशनिक अधिकार नहीं था क्या नहीं था पूर्व के पास कोई भी प्रशाशनिक अधिकार नहीं था तो इस बात का भी विरोध था कि पूर्व के लोगों की सारी जो प्रशाशनिक रिया हैं वह पश्चिन के हिसाब से चल ले थी पूर्वार्वनों लोगों पूर्व वाले लोगों पुर्व कि इस्तियों को पूर्व के पास तो पूर्व के पास olarak तक कहोंचाने धा ही नहीं कोई पार्टी ही नहीं ही कोई संद्रखी नहीं थी त Help पाकिस्तान की संसत में जाकर वो सकें या फिर वहां पर आके अपनी बातों को उठा से कि एक्दम से ही पता ही नहीं एक्दम से ही एक व्यक्ति उभर कर आते इसी बीच और उनका नाम होता है कि सेख मुझी कि बुर्रह्मान कि सेख मुझी पुरह्मान उनका नाम होता है वो देखते हैं कि जंदा बहुत ज़्यादा त्रस्त है और पश्चिमी पाकिस्तान का विरोध कर तो यह क्या करते हैं विरोध को समर्थन देते हैं और लोग भी क्या करने लग जाते हैं इंका समर्थन करने लग जाते हैं लोग आवामी लीग कौन सी पार्टी बना देते हैं आवामी लीग देखा ना सब ने हाँ यहां से शेख मुजीव और अमान ने एक पार्टी बना दी आवामी लीग अब जो आवामी लीग बनी तो सेख मुजीव और अमान कहां से संबंदित थे पूरवी पाकिस्तान से संबंदित पाकिस्तान के लिए उन्हें बादे उठाना शुरू करते हैं और लोगों को दिखाते देख मैंने वोट डाला अपर अप्लोड करते हैं हैं तो वैसे Inter Stop में क्या हुआ पकिस्तान में चुनाव होने के समय पॉलिंहीं बूत थे पॉलिंग गूत जो थे वो पूर्वी पाकिस्तान में बने अब कि पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान की जनता क्या कर सकती थी अब वोट डाल सकती थी वोट तो पहले भी डाते थी पर अब वो पूर्वी पाकिस्तान की जनता अपनी पार्टी अपनी छेत्रे पार्टी कौन सी याद करो याद हाँ याद आया तुम्हें कौन सी पार्टी थी अपनी छेत् पाकिस्तान के लोगों ने वोट दिया। पाकिस्तान की तरफ से जो भाटिय घड़ी गी तो बोट नहीं दिया। इस कारण का हुआ। कि 1970 के इलक्षन के अंदर सारी सीटे और सब्सक्राइब के अंदर जो सारी सीटे ती पूर्वी पाकिस्तान की वह सारी सीटे कौन से पार्टी जीत गई पाकिस्तान के तो पूर्व के जीटे हुए सारी सीटे जीट गए तो यह पहुंचें संसद और आपको पता है कि संसद कहां पर थी संसद है पश्चिमी पाकिस्तान के ध्यान देना पश्चिमी पाकिस्तान में तो पूर्व के जीते हुए संसद पश्चिमी पाकिस्तान के संसद में अपना प्रतनेज़त्व दिखाने के लिए वहां के अपने सदस्ता को दिखाने के लिए कि हाँ हम पूर्वी पाकिस्तान के तरब से सारे सीटे जीत कर आएं बड़ जब आप पहुंचे तो उनके साथ तो जादू हो गया जादू कहने का मतला भी है कि कोई जादू सच में हो गया कुछ आपन हुआ कुछ सही नहीं हुआ सही ऐसे नहीं हुआ कि जब यह लोग पहुंचे तो वहां पर क्या हुआ पश्वी पाकिस्तान की पार्टियों ने पूर्वी पाकिस्तान को इस बात से आस्विकार कर दे कि आप जीती हुई पार्टी आपने कोई सीट जीती और वहां पर जैसे ही पूर्वी पाकिस्तान की अवामिलिक की जो पार्टी थी वे लोग वहां पे गए तो उनको पकड़कर जेल में डाल रहे हैं तो यह पहले छोटे स्थर पे था सिRO पूरवी पाकिसतान में भी होने लगया बड़िस थर्पर कि भाई उनने पहली बार अपनी किसी पार्टे को अपनी बाते पहुंचाने के लिए मां तप पहुंचाए उठी में पाकिस्तान क्या कर रहा है उनकी जीते हुए सबस्यों को पकड़कर जेल में बंद कर रहे है और रहा है लिट तो पूरभी पाकिस्तान के अंदर भी क्या ऊगए क्या कुअ है चैने प्यूम हो गया वी रोध प्रदर्शन के सुरूए अब क्या हुआ बिरोध vy प्रदर्शने पश्चिंट पाकिस्टान फास्टान आप आपनी सेना बेश दी ताक्त हना पूर्वी पाकिस्टान में लगब एक लाख सेने क्या सबस तो फूर्वी पागिस्तान में अपनी सेना ठी को में यह सेना क्या करते सारे विरोध को और यह सिना क्या करते विरोध को दबा भाद अब अब जब huh बहुं ने में भाब करता आगे भारत को अब अब जब जब भारत में भाग कर आगे तो अभी इस्व शिर्फ इसका नहीं रहेगा पाकिस्तान का नहीं रहेगा अभी इसुबन गया भारत के अनदर हां लोग आने लगीया लगभग असी लाग है तो भारत भी प्रॉड्लम में आगे बीए इतने सारी लोगों का कौन रोकेगा खौन खर्चा उठाया इतने सारे लोग तो वाहाई भारत ने इंग घृत यूद्ध यूद्ध उ गया और यूध्ध ऑर पाकिस्तान के इस युद्धे के अंदर भारत विजही रहा है और जैसे ही भारत विजही हुआ तो विश्व के अंदर एक नया सुतंत्र देश उभर का रहा है और वह जो सुतंत्र देश है वह है बांगला देश खेशानना कोरते हैं जो टीसी नहीं प्याइपड़ा जुमत्त करने पड़ता हुआ अंदर ने पड़ते हैं शहीदी प्राफ्त है जों और ना सुछ से निर्माड होगा तो 1971 की युद्ध को सांत कराने के लिए क्या कराने के लिए सांत कराने के लिए एक समझहुता किया गया जिस समझहुते हैं कहते हैं सिमला समझहुता यहां तक ना यह सिम्ला समझोता था कि 1971 का जो युद्ध हुआ भारत और पाकिस्तान के इमद्ध है उसको सांत कराने के लिए जिस समझोते का प्रियोग किया गया उसको हम सिम्ला समझोता कहले और इसी के बाद से बंगलादेश एक स्वतंत्र राष्ट बन गया उसने अपनी खुद की प्रशाशने किस्तिती तयार कर ली और आगे किस्तियों को बढ़ाने लगे इसके बाद इससे जुड़ा जो अगला कोशन है हम उसकी तरफ ध्यान देते हैं क्योंकि हमने यह तो पढ़ लिया कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई अब हम इसके राजनितिक प्रशाशन की तरफ ध्यान देंगे किसके राजनितिक प्रशाशन को कैसे बया किया जाए तो आप सब इसको ध्यान देना अगर कोई भी क्रॉशन होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि सरा हमको यहीं समझ में आया आप वहां पे क्लियर करना अब हम इसके बाल नक्स टॉप ही थी चोटी है फो आप बड़ी जरूर में है समकतिक हौए तो हम बात कर रहे हैं तो राजनितिक में प्रशाशन एक अब लवाज्ञ अजसर्ज्रा फिजम्रीし यहीं और संपीधां 59 कैजए म०्स माम आगर संविधान के अंदर लोकतंत्र धर्म निर्पेक्षिता गड़राज्य संप्रभुता मतलब भारत से बहुत कुछ लिया इन्हों ने अपना संविधान तो बहुत अच्छा बनाया बहुत अच्छा परतु वह नांटीन सेवंटी टू के अंदर पहली सरकार और सरकार किसी बनी ऑविसी बात सब्सक्राइब करी सकते हो आवामी लिग की बनेगी जो पार्टी देश को राश्ट कराने में एहम हुमिका निभाती है जो वेक्ती राश्ट में को एहम काम करता है उसी का चैरा प्रधान मंत्री कौन बन गए सेख मुझी गुरहम रहमान ठीक है यह प्रधान मंत्री बन गए अब प्रधान मंत्री बन गए 1972 में बट पता ही नहीं क्या हुआ कि 1975 के अंदर इन्होंने एक गोश्डा कर दी कि देश के अंदर अब कोई भी विपक्षी दल नी होगा हम सारे के सारे विपक्षी दलों की माननेता समाप्त करने क्योंकि अब सिफ एक ही दलोगा और वो होगा केवल और केवल आवामी इस तरीके से शेख मुझी पुरहमान ने अपनी ताना शाहे को दिखाने की कोशिश की कि हमारे अतरिक इस राष्ट में कोई और दल हो नहीं सकता कोई और शाशक हो नहीं इसको लेकर विरोधक शुरूब जब भाई या फिर कहो सेग मुझी रहमान किस पर उतराए तौग ते दिशे अंदर बहुत ज़्यादा विरोध प्रदर्शन होने लगे आप जब मुझी रहे हैं अपनी सब्ता चोड़ने से बना कर लिया है सेना के बड़े बड़े अध्यकारियों ने सेकh मुजिर बरहमान का दबाव डाला कि आप ऐसा नहीं कर سकते हैं अगर आपने ऐसा किया तो हम भी एक्षन लेए तो सेना ने भी एक्षन लेना सुरू कर दिय funeral तो सेना ने क्या किया सेख मुझी बरहमान को उन्ही के घर में घेर लिया और उनको मार दे और उनको मार देने के बाद शाषन में आगया बदलाओ अब जो शाषन आया अब जो शाषन आया वो आया सेना सासन कौन सासन आया अब आया सेना सासन ये फस्ट था ये सेटेंड अब आगे सेना सासन और सेना सासन में कौन था सेना सासन में था जिया उर्रह्मान जनरल जिया उर्रह्मान जनरल जिया उर्रह्मान जनरल जिया उर्रह्मान उस समय के राश्पती बने सेना नायक बने सेना के शाशन में और इन्हों ने जाजर लंबा पारेकाली 5 साल के लिए रहे फिर इन्हों को भी किसी ने हटा दिया और इन्हों ने अपने सासनकाल में एक पार्टी बनाएं ते जिसे कहते हैं BNP और BNP का पूरा अर्थ क्या है बंग्लदेश नाशनल पार्टी इन्होंने बनाएं और फिर 5 सालों के बाद 1980 के अंदर इनको हटा दिया यह बने कब्ते 1975 में बने दें और 1980 के अंदर इनको हटा दिया और बस इनका जादा कोई भूनिकार थी नहीं या पुस्तकों में दिखा पाहि नहीं गई है इन्होंने बस इक बिये पी पार्टी इसके बाल मिया जो तीसरे ने तो भाई कह सकते हो कि तीसरे और ओंते जनरल के एच एम का इरशाल कि कौन थे जड़ एच एम इरशाद कौन थे जनरल एच एम इरशाद एच्छ विरिशाद ने क्या किया जब सासन करने की शुरुवात की तो सुरुवात में जनता यह कह रही थी कि हमें तो लोकतंत्र चाहिए ठीक है बट एच्छ विरिशाद ने क्या सपित कर दिया था सेना सासन इस्थापित कर दिया था जनता धीरे धीरे विरोध कर रहे थी जादा बड़े सतर पर विरोध कर रहे थी ठीक है 1985 तक आते आते जब दुबारा चुनाग हुआ तो जनता ने विरोध प्रदर्शक करके यह सोचा कि भाई एच्छ विर्शाद का जो सेना सासन चल रहे है उसको हड़ा देते हैं और लोग तंद्र को सापित कर देते हैं बड़ नाइंटेनेटीफाद में जो विरोध हुआ उसको दबा दिया गया दबा इस तरीके से दिया गया कि जब एच्छ विर्शाद को ऐसा लगा कि भाई इस्तती मेरे विरुध जा रही है तो क्या करना चाहिए कुछ ना कुछ तो रियायत देनी चाहिए कहते हैं कि साम जादा होने लगया दबाने के लिए अच्छ विर्शाद में कोशिश की कि क्या कर दी जनता को कुछ अधिकार दे लिए कि जनता नोड़ी सांत हो जाए जनता सांत अभी हो गई पट क्या हुआ जब 1990 में फिर से चुनाव की वारी आई तो आप जनता ने एक बात गोशित कर हम लोगतंत्र ही चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए तो भाई जो है कि में विरोध को अपनी च्छोड़नी ही पड़ी और उसके बाद क्या स्थापित हो गया उसके बाद इस्थापित हो गया लोक तन और वर्तमाज समय में बंगला देश में क्या इस्थापित है लोक तंत्र इस्थापित है और लोक तंत्र किसके नित्रित में है आवामी लीग के नित्रित में है और आवामी लीग में शाशन कौन कर रही है हसनावत कोई भी नहीं तो नाइटीन नाइटीन से बनी हुई है और तिल नाव दोहजार बीस में भी आज भी काइम मत्रब आज भी महां की परधामनत्री बनी हुई है आज भी बनी है तो आप देख सकते हो कि बांगलादेश की राजनितिक ववस्ता इस्थिर नहीं थी कभी लोगतंत्र तो कभी सेना साजन पर फाइलली वहां पे आज लोगतंत्र स्थापित है और एक बहुत लंबे समय के दौर से चल रहा है और वहां की पहली जो महिला प्रधामनत्री बनी है वो कौन बनी है सेख हशीना और वर्दमान में भी वही वहां की क्या है प्रधान मंत्री इस तरीके से हमने बांगलादेश की राजनितिक ववस्ता बांगलादेश की उत्पत्ती का पूरा द्यन किया कि बहुत कुछ जानने को मिला बहुत सी ऐसी बाते जो आपने कभी सुनी भी ना और वह भी आपको जानने को मिला उन्हें थौट तो सबसे बड़ा कि भाई सिख हसीना इतनी बड़ी वहां की लीडर है कि इतने सालों से बैटी हुए अभी तब उनको कोई व्याटा नहीं सका तो इस तरीके से हमने अपने पड़ोसी देश में एक देश पढ़ा अब इसके बाद हम अगले टपी की तरह बढ़ते हैं और अगला देश देखते हैं कि कौन सा अभी हमने बहुना देश की उत्पत्ति और समस्त राजनितिक रवस्ता का अध्यर कर लिया है अब हम दक्ष आप मैंस भी पढ़ रहे होगे अब बीपर भी देख रहे हो हो कुछ आजीव ही ची चल रहे है कि जो वहां के प्रदान मंतरी है ऐं वो तो कुछ आजीव-जीव से कथन दे रहे हैं पता ही नहीं यह सही है यह गलत पर फिर भी लोग इसकी बहुत किडिंग कर रहे हैं फिर कैसा है क्यों है हम देखते हैं क्या हुआ नेपाल हमेसा से हैं नेपाल हमेसा ही क्या था एक राज तंत्र था मतलब पूरे दक्षिव एशिया में नेपाल ही एक ऐसा देश है ढ़ी सबसे लंबे समय उखाड फेकने के लिए विरोध प्रदर्शन हुआ करते थे तो 1990 से पहले 1990 से पहले जब भी कभी विरोध प्रदर्शन हुआ करते थे तो इन विरोध को दबाने के लिए राजा किसका इस्तेमाल करता था सेना का इस्तेमाल करता था और सारे विरोध प्रदर्शनों को दबा बट हुआ क्या 1990 के बाद 1990 के बाद विरोध प्रदर्शन इतने जादा बढ़ गए विरोध प्रदर्शन इतने जादा बढ़ गए कि अब राजा को यह समझ में आ गया कि अब इनको दबाया नहीं जा सकता तो जब सेना के जगें दबाया नहीं जा सकता था कोई और तरीका धा और तरीका यह था कि बिरोध प्रदर्शन करने वालों की बातों को सुना जाए और उनकी मांगों को कुछ हद तक माना जाए तो बिरोध प्रदर्शन करने के कारण कुछ मांगों को मांगों को मान लिया इस पेहले महलें थी कि अब सम्वैध्वानिक राजतंत्र क्या होगा संवैध्वानिक राज तंत्र होगा और दूसरी बात ये स्विकार ले कि अब संसद का गठन नहीं करेगा नेपाल अब नेफाले के अंदर राजा तो हो गई होगा अब क्या होगा संविधान भी होगा सांथी सत्थ अकीना राजा निदय नहीं लेगा आप वहाँ पे निनय निनय के लिए संसंद Recently करे के से राजा नि जनता को दो चीजें कि आ कर दिया 1990 के बाद जो विरोध प्रदर्शन हो रहा था उसको क्या कर दिया बिलुकुल शान्त कर दिया बट फिर भी इस्तिती कुछ सुधरी नहीं मतलब जैसा दिखरा वैसा हुआ नहीं सब कुछ धीरे धीरे समय भीता और 2002 के अंदर कब 2002 के अंदर नेपाल के अंदर कुछ समूदाय रहते हैं जिसको मावाधी कहते हैं ये लोग क्या करते हैं 2002 के अंदर राजा के खिलाफ एक गुरिला युद्ध करते है गुरिला जंगलों वाले गुरिला तो है पर ये वह वाले गुरिला निये जो तुम अपने माइंड सेट में नबार हो यह क्या करते हैं यह युद्ध की कला होती जिसको गुरिला युद्ध कला कहते हैं इस कला में क्या होता है कि विरोधी या कोई भी वेक्ति अगर जंगलों का इस्तेमाल करकी युद्ध लड़ रहा है तो इसको गुरिला युद्ध कहते हैं II में कुछ माओवादीं ने मिलके दिति राजा के करा गुरिबा क्या दित्ट गुप युद्ध दिखिया किसे खिलाब लड़ रहे हैं राजा के खिलाब लड़ रहे हैं तो माओवादी लड़ रहे थैं तो नेपाल की जनता को भी इस बारे में पता चलिया कि माववादी राजे के साथ रड़ रहे हैं तो जनता ने किसका समर्तन कर दिया जनता ने कर दिया माववादी का समर्तन और ये दोनों हो गए एक साथ ठीक है पर अब जब ये एक साथ हो गए तो कितने लोगों का यूद तो गया ध्यान दो यहां पर एक तरह माववादी साथ में जनता और दूसरी तरह राजा तो यह विरों तीन लोगों के मद्ध्य हो गया इसी देश को त्री कोडियं शंघर्ष कहा ठीक है हाला कि इस युद्ध के अंदर जीत कौन गया राजा जीत गया और माववादी और ज क्या थी राजा के पास थी सेना राजा के बास सेना थी उसने हरा दिया जब राजा जीत गये युद्ध तो राजा ने एक बात कही राजा ने एक बात ये कही कि अगर आपको सब कुछ देने के बाद संवेधान भी देने के बाद संसप देने के बाद अगर आप विरोध प युद्ध के परिणाम सुरूप संगर्स के परिणाम सुरूप जो संसद थी उसको क्या कर दिया गया समाप्त कर दिया है मतलब यह कह दिया गया कि अगर आप युद्ध ही करते रहोगे तो फिर हम जो आपके लिए कारे कर रहे हैं वो तो बेकार है इसी लिए उसको समाप्त कर देना ही सही होगा तो जो बनी सलस्त थी 1990 के पंदरशनों के बाद उसको समाप्त कर देना है अब ऐसे नहीं कि विरोध खता हुए विरोध का स्वाल दुवारा उभरा कब 2006 एप्रेल में ठीक है कब उभरा 2006 के एप्रेल में क्या हुआ 2006 के एप्रेल में क्या हुआ कि सैवन पार्टी अलायंस ठीक है साथ दलों का गड़ बंदन साथ दलों का गड़ बंदन इन साथ दलों के गड़ बंदन ने प्लस माववादी ने प्लस जनता ने इन तीनों ने मिलकर एक बहुत बड़ा विरोध पदर्शन शुरूगया 2006 में और अब की बार ये विरोध पदर्शन इतना बड़ा हुआ इतना बड़ा हुआ इतना बड़ा हुआ कि इस समय के जो राजा थे वो थे ग्यानेंद्र क्या कर दिया अपना पद छोड़ दिया मतला उन्होंने अब स्विकार कर लिया कि आवा में इस विरोध पदर्शन को दबा नहीं सकते इसी दुखो मतला अब इस पद को हम छोड़ रहे इस तरीके से नेपार में जो बहुत लंबा लोकतंत्र का संगर्ष जारी रहा वो लो झूंको दुखिया सर्यहrants रहती है कि वहां पर संयर्ण बनोर जाता है तो वहां पर संभीधान जाती के त пыт बह。 प्दर्भाव देखता है! तो नेपाल का संब्दहन का में बनाया गए नेपाल क्या बनाया गया है इसी तो को संभीधान records प्र क्या आफे आज भी नेपाल में क्या है लोगतंत कायव है तो इस वीडियो पार्ट के अंदर हमने किनकिन को पढ़ लिया बांगलादेश को पढ़ लिया और नेपाल को पढ़ लिया तो हमने दक्षिन एशिया के दू सदसी देशों के बारे में बहुत अच्छे थे पढ़ा और आप भी इसको ध्यान से पढ़ना अभी बहुत कुछ बागी है खतम नहीं हो गया है ऐसा मस्वनर की वीडियो का पार्ट खतम हो गया तो चैप्टर खतम हो गया बहुत कुछ अंदर तो सभी को टाटा बाई बाई और मिनते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर के अगरा